नमस्कार, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी लोगों का Target with alok online institute में। मैं गौरव निरंजन। आज हम आपसे चर्चा कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी भर्ती परीक्षा जिसका नाम है यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा और साथ ही साथ मुख्य परीक्षा। प्रारंभिक परीक्षा का जो आयोजन है वो 21 मार्च, सॉरी 21 जून को होना है और अक्टूबर में मुख्य परीक्षा का आयोजन होना है। इससे संबंधित हमारे यहाँ बैच संचालित है। कल आपने alok sir का वीडियो भी देखा होगा जिसमें सर ने कई सारी चीजें आपको बताई होंगी, उसमें बैच के प्रोसेस भी बताए होंगे। इसमें दोनों चीजें हैं जिनकी हम बार-बार आपसे चर्चा करते रहते हैं कि इसमें प्रारंभिक परीक्षा की फैकल्टी अलग है और मुख्य परीक्षा की फैकल्टी अलग है। मुख्य परीक्षा में आपको चारों के चारों जीएस के टॉपिक कंप्लीट कराए जाएंगे और साथ ही साथ एसए भी कंप्लीट कराया जाएगा और प्रारंभिक परीक्षा में आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ पूरा samanya adhayan कंप्लीट कराया जाएगा। उसी संदर्भ में मैं आपको भूगोल पढ़ाऊंगा पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा में। और आज का जो हमारा टॉपिक है ये मैंने फिजिकल ज्योग्राफी से लिया है और फिजिकल ज्योग्राफी में मैंने लिया है क्लाइमेटोलॉजी, यानी जिसको हम लोग दूसरी भाषा में प्रारंभिक परीक्षा की भाषा बोलते हैं, एटमॉस्फेयर, वायुमंडल से संबंधित लिया है। आपके सामने साफ-साफ शब्दों में लिखा है सूर्यतप या सूर्यतप या सूर्यतप। तो आज हम समझते हैं सूर्यतप होता क्या है, सूर्य से आने वाला ताप यानी सूर्यतप क्या होता है और इसका पृथ्वी पर प्रभाव क्या पड़ता है, कौन-कौन से कारक हैं जो सूर्यतप को क्या कर सकते हैं, प्रभावित कर सकते हैं, ठीक ना। उससे पहले ये हमारा कुछ नंबर है, इस नंबर पर अगर आप एडमिशन लेना चाहें तो नंबर मैं आपको बता देता हूं, ये हमारे नंबर हैं। अगर आप हमारे यहाँ प्रारंभिक परीक्षा में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको 9170509670 इस पर यूपीपीसीएस प्री एंट्री लिखकर मैसेज करना है। यूपीपीसीएस प्री एंट्री लिखकर मैसेज करनी है। और यदि आप प्री कम मेंस बैच में, UPPCS pre cum mains batch में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको 9918000454 इस नंबर पर आपको WhatsApp के माध्यम से एंट्री लिखकर भेजना होगा। एडमिशन की प्रक्रिया आपको बता दी जाएगी। आइएगा हम चलते हैं सबसे आगे अपने टॉपिक पर, सूर्यतप। सूर्यतप की अगर बात करते हैं तो इसको इंग्लिश में इनसोलेशन कहते हैं। और अगर हम इंसोलेशन का विभाजन करें तो ये तीन शब्दों से मिलकर बना है, इन कमिंग, इनकमिंग, एसओएल का मतलब है इनकमिंग सोलर और एसन का मतलब है रेडिएशन, रेडिएशन। तो इनकमिंग सोलर रेडिएशन यानी सूर्य से आने वाला प्रकाश।
सूर्य से आने वाला प्रकाश, सूर्य से आने वाला प्रकाश, और जो इस सूर्य से आने वाला प्रकाश है, इसी सूर्य से आने वाले प्रकाश को एक नाम दे दिया गया, और नाम क्या दे दिया गया? नाम दे दिया गया सूर्यतप। क्या नाम दे दिया गया? नाम दे दिया गया इसको सूर्यतप। और जो सूर्यतप आता है पृथ्वी पर, ये लघु दीर्घ सॉरी लघु तरंग ऊष्मा के रूप में आता है। किस रूप में आता है? तो ये पृथ्वी तक पहुंचता है लघु तरंग ऊर्जा के रूप में। अगर हम बात करें लघु तरंग ऊर्जा क्या होती है, या लघु तरंग रेडिएशन भी कह सकते हैं, तो लघु तरंग ऊर्जा का मतलब है एक ऐसी ऊर्जा जो समाप्त नहीं हो सकती है, उसको हम लघु तरंग ऊर्जा कहते हैं, और जो किसी माध्यम से होकर आती है और सीधे पृथ्वी पर टकराती है, उसी को हमने क्या नाम दे दिया? उसी को हमने नाम दे दिया लघु तरंग ऊर्जा। तो अगर कोई आपसे पूछे इंसुलेशन क्या है या सूर्यतप क्या है, तो ये आप उसको डेफिनेशन बताएंगे। अब पृथ्वी पर सूर्यतप को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं? अगर आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई, सूर्यतप का पृथ्वी सूर्य को या सूर्य के प्रकाश को प्रभावित करने वाले कारक समझ में आ गए, तो पूरा का पूरा आपको भारत का और भारत के साथ साथ विश्व की जलवायु मिनटों में समझ में आ जाएगी, मिनटों में समझ में आ जाएगी, क्योंकि जलवायु को सबसे ज्यादा प्रभावित करने वाला जो कारक होता है वो तापमान ही होता है। जलवायु को सबसे ज्यादा प्रभावित करने वाला जो कारक है वो तापमान ही होता है। आइए समझते हैं कैसे। मैंने यहां पर लिख रखा है सूर्यतप को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से फैक्टर हैं। तो पहला मैंने यहां पर लिखा है अक्षांश। आइए सबसे पहले हम अक्षांश को ही समझते हैं। अगर हम बात करें अक्षांश की, तो सबसे पहले अक्षांश होता क्या है? ये हमारी पृथ्वी है और इस पृथ्वी पर क्षैतिज रूप से एक रेखा खींची जाती है। ये क्षैतिज रूप से खींची जाने वाली रेखा जो है, इसका मान जीरो डिग्री अक्षांश होता है और इसका नाम जो है, इसका नाम है भूमध्य रेखा। इसका नाम क्या है? इसका नाम है भूमध्य रेखा, या इसी का नाम है विषुवत रेखा। भूमध्य रेखा या कौन सी रेखा? इसी का नाम है विषुवत रेखा। और इंग्लिश में इसको एक नाम दिया जाता है, और इंग्लिश में नाम दिया जाता है इक्वेटर। और इक्वेटर जो है वो एक शब्द से मिलकर बना है जिसका नाम है इक्वल। तो इक्वेटर शब्द की उत्पत्ति इक्वल से हुई। इक्वल का मतलब होता है दो बराबर भागों में विभाजित करना, यानी एक ऐसी काल्पनिक रेखा जो क्षैतिज रूप से, एक ऐसी काल्पनिक रेखा जो क्षैतिज रूप से पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है, पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है, उसे हम भूमध्य रेखा कहते हैं। ऊपर वाले भाग को उत्तरी गोलार्ध और नीचे वाले भाग को दक्षिणी गोलार्ध, ठीक है ना। अब देखिएगा, विषुवत रेखा की अगर हम बात करते हैं, विषुवत रेखा, तो पृथ्वी अपने अक्ष पर ऐसी नहीं है, बल्कि पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितना झुकी हुई है? तो पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है और साढ़े तेईस डिग्री झुके होने के कारण विषुवत रेखा पर सूर्य की लंबवत किरणें पड़ती हैं, जबकि जैसे जैसे आगे बढ़ते जाते हैं सूर्य की किरणें कैसी होती जाती हैं, सूर्य की किरणें तिरछी होती जाएँगी। तो सूर्य की किरणें सीधी जो है वो विषुवत रेखा पर पड़ती हैं और विषुवत रेखा पर सूर्य की सीधी किरणें पड़ने के कारण यहाँ का टेम्परेचर अधिक होता है, यहाँ का टेम्परेचर अधिक होता है। और जब यहाँ का टेम्परेचर अधिक होगा और यहाँ पर अगर हम इसकी बात करें तो ये 90 डिग्री एन होता है, जिसको हम नाम दे देते हैं उत्तरी ध्रुव। क्या नाम दिया जाता है इसको? इसको एक नाम दिया जाता है उत्तरी ध्रुव। और यहाँ पर 90 डिग्री एस होता है और 90 डिग्री एस का नाम होता है दक्षिणी ध्रुव। तो एक उत्तरी ध्रुव है और दूसरा कौन सा है? तो दूसरा जो है वो दक्षिणी ध्रुव है। तो उत्तर ध्रुव और दक्षिण ध्रुव पर सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती हैं। सूर्य की किरणों के मध्य बनने वाला आपतन कोण अधिक होता है, यहाँ पर जीरो डिग्री होगा और जैसे जैसे बढ़ते जाएँगे वैसे वैसे देखिएगा, अगर हम यहाँ पर देखें तो आपतन कोण छोटा है और जैसे जैसे ऊपर बढ़ते जाएँगे वैसे वैसे आपतन कोण में वृद्धि होती जाएगी। और जैसे जैसे आपतन कोण में वृद्धि होती जाएगी, यानी सूर्य की किरणें जैसे जैसे तिरछी होती जाएँगी वैसे वैसे सूर्य की किरणें तिरछी होने के कारण कम ऊष्मा की प्राप्ति होगी और कम ऊष्मा की प्राप्ति होने के कारण टेम्परेचर वहां का अपेक्षाकृत कम हो जाएगा। तो विषुवत रेखा पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं और सूर्य की किरणें सीधी पड़ने के कारण ही यहाँ का तापमान अधिक होगा। और जैसे जैसे विषुवत रेखा से हम उत्तर ध्रुव की ओर जाएं या विषुवत रेखा से दक्षिण ध्रुव की, तो विषुवत रेखा से उत्तर की ओर जाने पर भी तापमान में कमी आती है और विषुवत रेखा से दक्षिण की ओर जाने पर भी तापमान में कमी आती है। कहने का मतलब यह है कि विषुवत रेखा पर अधिक तापमान होगा जबकि ध्रुवों पर तापमान कम होगा। ठीक ना, आपको इतनी सारी चीजें नहीं समझनी है, ठीक ना, आपको इतनी सारी चीजें नहीं समझनी है। आपको क्या क्या समझना है तो समझिएगा। आपको मैं एक फॉर्मूला दे रहा हूं, इस फॉर्मूले को लगाइएगा, ये फॉर्मूला किसी भी किताब में नहीं होगा। चलिए मैं इसको नेक्स्ट पेज में लिख देता हूं। ये फॉर्मूला आप लगाइएगा, ये कभी भी आपका गलत नहीं होगा। अक्षांश रेखा का मान, मैं प्रश्न भी कराऊंगा इससे संबंधित। अक्षांश रेखा का मान समानुपात व्युत्क्रमानुपाती होता है एक बटे तापमान के। ये वाला फॉर्मूला लगाइए आप।
ठीक है ना? इसका मतलब है, ये कह रहा है कि यदि अक्षांश रेखा का मान बढ़ेगा तो तापमान घटेगा, यदि अक्षांश रेखा का मान बढ़ेगा तो तापमान घटेगा, और यदि तापमान बढ़ेगा तो अक्षांश रेखा का मान घटेगा। चलिएगा, मैं आपसे कहूं कि बाबू ए स्थान है और एक स्थान बी है, ए स्थान की अक्षांश रेखा जीरो डिग्री है और बी स्थान की अक्षांश रेखा 90 डिग्री है। बताइएगा कहां पर तापमान अधिक और कहां पर तापमान कम, ठीक ना? तो अगर हम कहें कि ए स्थान का तापमान, ए स्थान जो है वहां की जीरो डिग्री अक्षांश रेखा है और बी स्थान की 90 डिग्री है, तो अगर हम दोनों के को इसमें रखें फॉर्मूले में तो आपको बस ये देखना होता है जो रेखा दी जाती है इसमें से कौन सा बड़ा कौन सा छोटा। तो दोनों में देखें कौन सा अंक बड़ा है, तो 90 बड़ा है, यानी अक्षांश रेखा का मान जब बी का बड़ा है, अगर अक्षांश रेखा का मान अधिक है तो तापमान हमेशा क्या हो जाएगा, तो तापमान यहाँ पर कम हो जाएगा। और इन दोनों में इसका मान छोटा है यानी अक्षांश रेखा का मान कम है तो तापमान इसका क्या हो जाएगा, तो इसका तापमान अधिक हो जाएगा। तो इसका तापमान क्या हो जाएगा, अधिक। यही तो मैं कह रहा हूं, देखिएगा, यही तो मैं कह रहा हूं कि जीरो डिग्री पर तापमान अधिक होगा और जबकि 90 डिग्री पर तापमान कम होगा, ठीक ना। अब देखिएगा, कल ही मैं पढ़ा रहा था और किसी बच्चे ने एक प्रश्न भेजा था, हालांकि वो भारतीय जलवायु से संबंधित था। अभी मैं उसका एक क्वेश्चन यहाँ पर बनता है वो मैं करा देता हूँ, ठीक ना। एक क्वेश्चन जो है वो आईएएस की परीक्षा का है, आईएएस 1997 की प्रारंभिक परीक्षा में पूछा गया एक प्रश्न है, ठीक ना। इसको मैं साइड में कर लेता हूं, समझिएगा। प्रश्न कह रहा है कि मैं अच्छे समझा रहा हूं, आप समझिएगा। चेन्नई एवं कोलकाता, प्रश्न कह रहा है चेन्नई एवं कोलकाता या चेन्नई का, चेन्नई का कोलकाता कोलकाता के सापेक्ष तापमान अधिक होने का क्या कारण है, या तापमान अधिक है क्यों, इसका कारण पूछ रहा है आपसे, ठीक ना। इसका कारण पूछ रहा है। हालांकि मिलान वाला था, मैंने ऐसे बना दिया। अब मैं चार ऑप्शन दे दे रहा हूं। पहला, चेन्नई का कोलकाता के सापेक्ष तापमान अधिक है कारण चेन्नई अधिक प्रदूषित है, चेन्नई अधिक प्रदूषित है। दूसरा, चेन्नई पर्वतीय क्षेत्रों पर स्थित है।
पर्वतीय क्षेत्रों पर स्थित है। तीसरा, चेन्नई समुद्र से दूर है। चौथा, अक्षांश। तो इसका सही आंसर पूछ रहा है, ठीक ना। प्रश्न ऐसा नहीं था, मैंने इसको मॉडिफाइड करके ऐसा बनाया है, ठीक ना। प्रश्न ऐसा नहीं है, आप पढ़ेंगे तो आपको मिल जाएगा बाद में वो। तो इसका सही आंसर बाबू अक्षांश है। अक्षांश, चेन्नई अधिक प्रदूषित है, तो देखिएगा चेन्नई और कोलकाता में समान प्रदूषण है, दोनों के दोनों महानगर हैं और दोनों ही समुद्र के किनारे हैं, ठीक ना। दोनों ही अगर हम दोनों को डायग्राम बनाएं तो ये रहे, तो यहाँ पर दोनों के डायग्राम, ये चेन्नई है और ये कोलकाता है, और जहां पर खारा पानी होता है वहां पर मैनग्रोव वनस्पति पाई जाती है, और मैनग्रोव वनस्पति क्या करती है, निकलने वाले अगर प्रदूषण प्रदूषण टेम्परेचर को बढ़ाता है, क्योंकि प्रदूषण में अधिकांश मात्रा में कार्बन और कार्बन मोनोऑक्साइड गैस होती हैं जो कहीं के भी वातावरण, किसी भी वातावरण का टेम्परेचर बढ़ा सकती हैं। तो लेकिन इन दोनों के पास समुद्र किनारे हैं और मैनग्रोव वन है, और मैनग्रोव वन होने के कारण, मैनग्रोव वन होने के कारण यहाँ पर प्रदूषण कम रहता है, क्योंकि मैनग्रोव वन कार्बन डाइऑक्साइड के अच्छे अवशोषक माने जाते हैं, ठीक ना। दूसरी बात यह है, अगर कह रहा है कि आ, पहला तो गलत है, चेन्नई पर्वतीय क्षेत्रों पर स्थित है तो गलत बात है, बल्कि चेन्नई का जो क्षेत्र है ये समुद्र के किनारे है और समुद्र के किनारे स्थित होने के कारण इस वाले क्षेत्र को कोरोमंडल तट कहते हैं, तो तटीय क्षेत्र में स्थित है। ये बात गलत हो गई और ये बात बचा अक्षांश। अब अगर हम अक्षांश को देखें, अगर हम अक्षांश को देखें तो ये हमारा भारत देश है और यहाँ पर चेन्नई है और यहाँ पर कोलकाता है, यहाँ पर चेन्नई और यहाँ पर क्या है, कोलकाता है, और यहाँ पर भारत के नीचे से एक रेखा गुजरती विषुवत। हमने आपको क्या बताया है कि जैसे जैसे विषुवत रेखा से हम ऊपर की ओर बढ़ेंगे, जैसे जैसे विषुवत रेखा से ऊपर की ओर बढ़ेंगे तापमान में कमी आएगी, यानी विषुवत रेखा के पास में इन दोनों में से कौन है, चेन्नई, तो अगर चेन्नई पास में तो यहाँ का, यहाँ पर अधिक टेम्परेचर होगा, किसकी अपेक्षा, कोलकाता की अपेक्षा यहाँ पर अधिक टेम्परेचर होगा, ठीक ना। तो अगर मैं कहूं कि अक्षांश रेखाएं क्यों पढ़ी जाती हैं, तो अक्षांश रेखाओं के द्वारा हम तापमान ज्ञात करते हैं। जहां की अक्षांश रेखा का मान छोटा होगा वहां का तापमान अधिक होगा, और जहां की अक्षांश रेखा का मान अधिक होगा वहां का टेम्परेचर कम होगा, ठीक ना। आइएगा दूसरे बिंदु पर चर्चा करते हैं, क्षेत्रफल, ठीक है ना। क्षेत्रफल, अगर हम क्षेत्रफल की बात करें तो ऐसी हमारी पृथ्वी है, हम इसी के अंदर एक पृथ्वी और बना लेते हैं, मान लीजिएगा ऐसे, ठीक ना। और यहाँ से हम विषुवत रेखा खींच देते हैं और यहाँ से हम कौन सी रेखा खींच देते हैं, जीरो डिग्री ए देशांत अक्षांश है और ए वाली रेखा जो है ये जीरो डिग्री देशांतर है, एक जीरो डिग्री अक्षांश और एक जीरो डिग्री देशांतर है। अगर बात करें तो जब सूर्य की किरणें यहाँ पर लंबवत पड़ती हैं तो अधिकांश क्षेत्रफल में पड़ती हैं, और जब सूर्य की किरणें यहाँ पर पड़ती हैं, सूर्य की किरणें जब यहाँ पर पड़ती हैं तो ये कम क्षेत्रफल में पड़ती हैं। तो विषुवत रेखा पर सूर्य की किरणों का, सूर्य की किरणों के द्वारा घेरा गया क्षेत्रफल अधिक होता है, जबकि ध्रुवों पर सूर्य की किरणों के द्वारा घेरा गया क्षेत्रफल कम होता है। अब बताइएगा, यदि किसी स्थान पर, यदि किसी स्थान पर अधिक मात्रा में सूर्य का प्रकाश आता है, यदि किसी स्थान पर अधिक मात्रा में सूर्य का प्रकाश आता है तो सीधी सी बात है वो अधिक मात्रा में एब्जॉर्ब करेगा और अधिक मात्रा में परावर्तन, यानी दोनों प्रक्रियाएं साथ होंगी, कुछ मात्रा में अवशोषण और कुछ मात्रा में परावर्तन। अब जहां पर सूर्य का प्रकाश आएगा ही नहीं, क्या वहां पर अवशोषण और परावर्तन की प्रक्रिया होगी? तो वहां पर अवशोषण और परावर्तन की प्रक्रिया नहीं होगी। यानी अगर अधिकांश क्षेत्रफल पर आता है सूर्य का प्रकाश तो सीधी सी बात है वहां पर परावर्तन कम होगा और अवशोषण की मात्रा कम अधिक होती है, ठीक ना। और दो चीजें हमेशा याद रखिएगा, एक सिक्के के दो पहलू हैं, एक अवशोषण होता है तो दूसरा परावर्तन होगा। परावर्तन मतलब लौट जाना, परावर्तन मतलब लौटा देना, और अवशोषण मतलब ग्रहण कर लेना, और अवशोषण का मतलब ग्रहण कर लेना, ठीक ना। अब बताइएगा, अगर मान लीजिएगा एक सतह है, जब इस पे सूर्य का प्रकाश आया तो इसने अधिकांश सूर्य के प्रकाश को परावर्तित कर दिया, जब अधिकांश सूर्य के प्रकाश को परावर्तित कर दिया, लौटा दिया, तो क्या इस यहाँ पर सूर्य के प्रकाश की प्राप्ति होगी? नहीं होगी। और जब यहाँ पर सूर्य के प्रकाश की प्राप्ति नहीं होगी तो यहाँ का टेम्परेचर कम होगा। और अगर इसने अधिकांश मात्रा में ग्रहण कर लिया तो अधिकांश मात्रा में यदि इसने ग्रहण कर लिया तो सीधी सी बात है यहाँ का टेम्परेचर बढ़ जाएगा। अब अगर मान लीजिएगा अवशोषण और परावर्तन की क्रियाएं तो तब होंगी जब पहले ऊष्मा आए। अगर अधिकांश क्षेत्रफल पर आती है जैसे विषुवत रेखा के समीप तो यहाँ पर अधिक मात्रा में होगा, और यहाँ पर ध्रुवों के पास में कम मात्रा में होगी तो यहाँ पर कम मात्रा में होगा, ठीक ना, परावर्तन, ठीक ना, चलेगा। तीसरा पॉइंट देखते हैं हम, ऊंचाई। तीसरा पॉइंट क्या है? ऊंचाई। अगर हम ऊंचाई के बारे में आपसे बात करें तो मान लीजिएगा ये कोई पर्वतीय क्षेत्र है, मान लीजिएगा ये कोई पर्वतीय क्षेत्र है। आपको याद रखना है जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाती है, जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाती है वैसे वैसे टेम्परेचर में कमी आती है। लगभग 165 मीटर की ऊंचाई पर जाने पर एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान में कमी आती है। लगभग 165 मीटर आप यहाँ से ऊपर जाइएगा, अगर यहाँ पर रूम टेम्परेचर मान लीजिएगा 27 डिग्री सेंटीग्रेड है, और जब यहाँ से आप कहाँ चले जाते हैं, यहाँ से आप अगर 165 मीटर की ऊंचाई पर चले जाते हैं तो लगभग लगभग एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान में कमी होती है। यही कारण है कि, अच्छे समझिएगा, यही कारण है कि हम गर्मी में, गर्मी के समय हम लोग घूमने के लिए कहाँ जाते हैं? तो गर्मी के समय पर्यटन करने के लिए यानी घूमने के लिए हम पहाड़ी क्षेत्रों में जाते हैं। कहाँ जाते हैं? पहाड़ी पर। यह पर्वतीय क्षेत्र ऊँचे स्थानों पर जाते हैं। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे आप ऊँचे स्थानों पर जाते हैं, पहुँचते हैं या जैसे जैसे ऊँचे वाली ऊंचाई बढ़ती जाती है, वैसे वैसे तापमान में क्या आती है? कमी आ जाती है। और सर्दियों के समय अगर बात करें तो सर्दियों के समय जो पर्वतों पर रहने वाले लोग हैं वो मैदानी क्षेत्रों में आ जाते हैं। और सर्दियों के समय में पर्वतों पर रहने वाले लोग मैदानी क्षेत्र पर इसलिए आ जाते हैं क्योंकि पर्वतीय क्षेत्रों पर अधिक टेम्परेचर हो जाता है और मैदानी क्षेत्रों पर पर्वतों की अपेक्षा कम टेम्परेचर होता है। ठीक ना, ये बात आपको याद रखनी होगी। ठीक ना। दूसरा अगर हम इसकी बात करें तो दूसरा इसकी बात करें, हिमालय के किस भाग में ग्लेशियर अधिक पाए जाते हैं, इसी से संबंधित है। हिमालय के किस भाग में ग्लेशियर अधिक पाए जाते हैं? पूर्वी हिमालय या पश्चिमी हिमालय? पूर्वी हिमालय या पश्चिमी हिमालय। तो जहाँ पर हिमालय की ऊंचाई अधिक होगी, क्योंकि जहाँ जैसे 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 ऊंचाई बढ़ती जाएगी, जैसे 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 ऊंचाई बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे टेम्परेचर कम होगा और टेम्परेचर कम होने के कारण अधिक मात्रा में बर्फ का जमा होगा। वहाँ पर जो बादल होंगे उन बादलों के कारण क्या होगा, उन बादलों से बारिश तो होगी लेकिन वर्षा जलबूंद के रूप में नहीं होगी, बल्कि वर्षा हिम के रूप में होगी, हिमपात के रूप में होगी। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि हिमालय पर्वत पर हिमपात अधिक होता है जबकि नीलगिरी पहाड़ी पर हिमपात कम होता है, क्यों? ठीक ना। इस प्रकार से मान लीजिएगा ऑप्शन क्वेश्चन देता है कि हिमालय पर्वत पर हिमपात यानी हिम के रूप में वर्षा होने का कारण या हिमालय के क्षेत्र में ग्लेशियर पाए जाते हैं, जबकि तमिलनाडु के तमिलनाडु के नीलगिरी पर्वत पर या केरल के नीलगिरी पर्वत पर ग्लेशियर नहीं पाए जाते हैं, क्यों? अगर मान लीजिएगा इस प्रकार से प्रश्न आ जाए और मिलान वाले आते हैं इस प्रकार से सूची वाले, तो आप बताएँगे दो रीजन हो सकते हैं इसके, इसके दो रीजन हो सकते हैं। पहली बात तो अक्षांश इसका रीजन हो सकता है एक, यहाँ पर केरल का नीलगिरी पर्वत है और यहाँ पर हिमालय है, और यहाँ पर कौन सी रेखा है, यहाँ पर जीरो डिग्री है, तो ये अक्षांश रेखा के पास में है और ये अक्षांश रेखा से दूर है। दूसरी बात, हिमालय जो है, हिमालय की ऊंचाई अच्छे अपेक्षाकृत अधिक है और नीलगिरी पहाड़ी है उसकी ऊंचाई अपेक्षाकृत कम है। तो हिमालय एक तो उच्च अक्षांशों में है और दूसरी बात, दूसरी बात यह है कि साथ ही साथ इसकी ऊंचाई अधिक है और इसकी ऊंचाई अधिक होने के कारण क्या हो जाएगा, इसकी ऊंचाई अधिक होने के कारण टेम्परेचर बहुत कम हो जाएगा। ठीक ना, दो बातें आपको याद रखनी। देखिएगा, अगर हम वास्तविक रूप में आयोग के मॉडल की बात करें, आयोग किस प्रकार इसी प्रकार से प्रश्न पूछता है, वो वो इसी प्रकार से प्रश्न पूछता है। आपकी जब प्रारंभिक परीक्षा का समय आ जाएगा, हम लोग आपको बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न कराएँगे। ये प्रश्न ऐसे होंगे जिसमें से आपको बहुत सारे प्रश्न आपको मिल जाएँगे, बहुत सारे आपके जो डाउट होंगे वो क्लियर हो जाएँगे और नए नए कंसेप्ट आप सीखेंगे। और ये नए कंसेप्ट आप तभी सीख सकते हैं जब आप फ्रेश मूड से बैठे हो और आपने दृढ़ संकल्प लिया हो कि नहीं, इस बार मुझे यूपीपीसीएस की परीक्षा को क्रैक ही करना है, तभी ऐसा संभव है। और अगर आप केवल इसको कि चलिए सर का वीडियो आ गया, हम सर का वीडियो देख लेते हैं, टाइम पास कर लेते हैं, तो इससे कोई फायदा नहीं होने वाला।
और एक बात हमेशा याद रखिएगा, सफलता को तभी अर्जित किया जा सकता है जब आपके पास एक अच्छी मजबूत टीम हो और मजबूत टीम के साथ साथ एक मजबूत आपके पास रणनीति हो। बिना रणनीति के, बिना रणनीति के रामचंद्र जी की सेना ने लंका पर विजय नहीं पाई थी। आप याद रखिएगा इस बात को, रामचंद्र जी के पास हनुमान थे, बलशाली थे, रामचंद्र जी खुद भगवान विष्णु के अवतार थे, लेकिन क्या वो रावण को पराजित कर सकते थे? बिना रणनीति के तो पराजित नहीं कर सकते थे। सबसे पहले उन्होंने रावण के आसपास के, जो रावण के राइट हैंड लेफ्ट हैंड कह सकते हैं आप, कुंभकर्ण हो गए, मेघनाद हो गया, सबसे पहले तो उन लोगों को मारा, उसके बाद ही उन्होंने रावण पर अटैक किया। तो पहले उनकी ये योजना थी, उनकी एक योजना थी, बिना योजना के आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे, बिना रणनीति के आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। तो एक दो, किसी भी परीक्षा को मैं ये नहीं कह रहा हूं कि अब कोई, मैं इसलिए मैं ये बात नहीं बता रहा हूं कि आप हमारे यहाँ एडमिशन लीजिएगा, आप हमारी क्वालिटी देखकर ही खुद समझ जाएंगे कि आपको एडमिशन लेना है या आपको एडमिशन नहीं लेना है। मैं केवल आपको इतना बता रहा हूं कि एक सही ट्रैक पर चलिएगा, अगर गलत ट्रैक पर भटके तो बाबू कब पंचवर्षीय योजना निकल जाती है कुछ पता नहीं चलता है, कब पंचवर्षीय योजना निकल जाती है कुछ पता नहीं चलता है। कल ठीक ना, सॉरी 29 तारीख को क्या है, इंटरमीडिएट का अंतिम पेपर है, और इंटरमीडिएट का अंतिम पेपर होने के बाद जैसे कुछ बच्चे पास होंगे वो किस में लग जाएंगे, वो लग जाएंगे अपने ग्रेजुएशन के एग्जाम में, और जब वो ग्रेजुएशन के एग्जाम में लग जाएंगे तो second first year second year के बाद वो खुद जीएस पढ़ना प्रारंभ कर देंगे और आपको कंपटीशन में देंगे। तो आप पहले से पढ़ाई कर रहे हो और आपके पीछे का दूसरा बंदा आता है, वो आपसे ज्यादा तेज होगा, वो आपसे ज्यादा तेज होगा, वो आपसे ज्यादा मेहनत करेगा, क्योंकि वो युवा है और वो ज्यादा मेहनत कर सकता है। और आप क्या हो जाएंगे, आप धीरे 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 पीछे होते जाएंगे। तो एक रणनीति और दूसरी बात एक अच्छे लोगों का समूह होना आपके पास बहुत जरूरी है, तभी आप किसी भी परीक्षा को क्रैक कर पाएंगे, ठीक ना। और उसके लिए गुणवत्ता आपके सामने है, आपको देखना है कि किस प्रकार से आपको गुणवत्ता पूर्वक चीजें दी जा रही हैं, ठीक ना। आइएगा बिना किसी समय के दूसरे पॉइंट पर चर्चा करते हैं, वायुमंडल। क्या वायुमंडल भी सूर्यताप को प्रभावित करता है? बिल्कुल करता है। देखिएगा कैसे। अगर हम बात करें आपसे वायुमंडल है क्या, तो ये हमारी पृथ्वी है, ये हमारी पृथ्वी है और पृथ्वी के चारों ओर, पृथ्वी के चारों ओर गैसों का एक मंडल पाया जाता है और पृथ्वी के चारों ओर गैसों का जो मंडल पाया जाता है, इस गैसों के मंडल को एक नाम दिया जाता है, नाम दिया जाता है वायुमंडल। क्या नाम दिया जाता है? वायुमंडल। मान लीजिएगा ये सूर्य है, ये सूर्य तप है आला में, सूर्य, सूर्य के द्वारा प्रकाश जो आता है, मान लीजिएगा 100 इकाई सूर्य के द्वारा प्रकाश आता है। कितना इकाई? 100 यूनिट सूर्य के द्वारा प्रकाश आता है। क्या इस पूरा का पूरा प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचेगा? नहीं, ये पूरा का पूरा प्रकाश पृथ्वी तक नहीं पहुंचता है। जब सूर्य का प्रकाश आता है तो वायुमंडल में उपस्थित धूल कण, वायुमंडल में उपस्थित गैसें, वायु में उपस्थित बादल, वायु में उपस्थित धूल कण, वायु में उपस्थित बादल, वायु में उपस्थित गैसें क्या कर देती हैं, इस 100 यूनिट में से कुछ प्रकाश को क्या कर देती हैं, कुछ प्रकाश को परावर्तित कर देती हैं। लगभग लगभग 35 यूनिट प्रकाश का क्या कर देती हैं, 35 यूनिट प्रकाश का परावर्तन कर देती हैं। क्या कर देती हैं, परावर्तन कर देती हैं। जब ये पैंसठ पर, पैंतीस यूनिट सूर्य के प्रकाश का परावर्तन कर देंगे तो पृथ्वी के पास शेष कितना आएगा, तो 100 में से आप समझ सकते हैं अगर 35 गया तो सूर्य के पास कितना आएगा, पैंसठ यूनिट आता है। कितना आता है, पैंसठ यूनिट। और जब पैंसठ यूनिट आता है तो इसमें से भी सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी कुछ मात्रा में अवशोषित करती है और कुछ मात्रा में परावर्तित कर देते हैं। ऐसा नहीं कह सकते कि जो पैंसठ यूनिट आया है पूरा का पूरा पैंसठ यूनिट पृथ्वी अवशोषित कर लेना। पृथ्वी कुछ मात्रा में सूर्य के प्रकाश को अवशोषित करेगी और कुछ मात्रा में सूर्य के प्रकाश को परावर्तित कर देती है, कुछ मात्रा में अवशोषण करेगी और कुछ मात्रा में परावर्तित कर देती है। इसी को एल्बिडो कहा जाता है। इसी को क्या कहा जाता है, इसी को एल्बिडो कहा जाता है। एल्बिडो यानी परावर्तिता, इसी को क्या कहा जाता है, परावर्तिता। अगर हम आपसे कहें कि एल्बिडो या परावर्तिता क्या होती है, तो सूर्य के द्वारा आने वाले कुल प्रकाश और परावर्तित प्रकाश के अनुपात को एल्बिडो कहते हैं। और एल्बिडो जो है वो चिकनी सतह का और सफेद रंग का हमेशा अधिक होता है। एल्बिडो जो है वो चिकनी सतह का और सफेद रंग का हमेशा अधिक होता है। और यही कारण है कि एल्बिडो सफेद रंग का अधिक होने का कारण है कि गर्मियों में हम सफेद रंग की शर्ट पहनते हैं, क्योंकि जैसे ही सफेद रंग की शर्ट पर सूर्य का प्रकाश पड़ता है वो अधिकांश सूर्य के प्रकाश को परावर्तित कर देती है। जब अधिकांश सूर्य के प्रकाश को परावर्तित कर देगी तो ऊष्मा की कम प्राप्ति होगी, हमें गर्मी नहीं लगेगी। और यदि आपने सर्दियों गर्मियों में काली शर्ट को पहन लिया तो आपके शरीर का एल्बिडो अधिक हो, कम हो जाएगा, सॉरी कम हो जाएगा। एल्बिडो मतलब परावर्तन, तो आपके शरीर का एल्बिडो कम होगा। जैसे ही सूर्य का प्रकाश आपके ब्लैक कलर की शर्ट से टकराएगा, ब्लैक रंग क्या करता है, अधिकांश मात्रा में सूर्य को क्या करता है, अवशोषित कर लेता है। और जब ये अधिकांश मात्रा में सूर्य के प्रकाश को अवशोषित कर लेगा तो हमारे शरीर का टेम्परेचर ये क्या कर देता है, बढ़ा देता है। इसका मैं आपको एक और रीजन बताऊं, देखिएगा आयोग ऐसे ही प्रश्न पूछता है आपसे। आप लोग सिनेमा घर गए होंगे और सिनेमा घर में आपने देखा होगा कि जो ऊपर की दीवार या आजू बाजू की जो दीवारें होती हैं सिनेमा घर की, वो चिकनी नहीं होती है, बल्कि वो खुरदुरी बनाई जाती है। कैसी बनाई जाती है? वो खुरदुरी बनाई जाती हैं या उन पर कालीन लगा दिया जाता है। खुरदुरी बनाई जाती हैं या कालीन लगा दिया जाता है या पर्दे टांग दिए जाते हैं। क्यों? ताकि साउंड से जो म्यूजिक निकल रहा है उसका परावर्तन ना हो। परावर्तन ना हो मतलब उसका क्या हो, उसका अवशोषण हो। अगर मान लीजिएगा परावर्तन होगा तो आवाज गूंजेगी। एक बार मान लीजिएगा उसने कोई गाना गाया तो वो आपको उसकी ध्वनि बार बार सुनाई देगी, उसका परावर्तन बार बार होगा। तो परावर्तन की प्रक्रिया को रोकने के लिए ही क्या करते हैं, सिनेमा घरों की दीवारों को खुरदुरा बनाते हैं या उनमें क्या लगा देते हैं, उनमें कालीन लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं? कालीन। तो अगर परावर्तन कम करेंगे तो क्या अधिक मात्रा में करेंगे, अवशोषण अधिक मात्रा में करेंगे। अगर आपसे पूछा जाए कि एल्बिडो क्या है, तो एल्बिडो होता है कुल प्राप्त सौर ऊर्जा, कुल प्राप्त सौर ऊर्जा और परावर्तित प्रकाश के अनुपात को, परावर्तित प्रकाश के अनुपात को। तो परावर्तित प्रकाश अपॉन कुल प्राप्त सौर ऊर्जा के अनुपात को एल्बिडो कहा जाता है और एल्बिडो जो है वो चिकनी सतह है और सफेद रंग का सबसे अधिक होता है। तो जैसे ही ये गिरता है, पृथ्वी पर आता है, तो पृथ्वी पर जहां पर बर्फ होती है, जहां पर बर्फ होती है, बर्फ चिकनी होती है और साथ ही साथ सफेद रंग की होती है, तो हिम क्षेत्रों से परावर्तन अधिक हो जाता है, हिम क्षेत्रों का एल्बिडो अधिक हो जाता है, ठीक है ना। और कोई पृथ्वी कुछ मात्रा में अवशोषित करती है और इसी प्रकाश को पृथ्वी रात में परावर्तित करती है, इसी को धरातल से बाह्य अंतरिक्ष में भेजती है। क्या करती है? बाह्य अंतरिक्ष में इसी को भेज देती है, ठीक ना। तो यदि वायुमंडल ना होता तो इतनी सारी प्रक्रियाएं ना हो पाती, ठीक ना। अगला देखिएगा, स्थल एवं जल का वितरण। क्या? स्थल एवं जल का वितरण। अगर हम स्थल और जल के वितरण की बात करें तो स्थल का एक गुण होता है कि स्थल जल्दी से गर्म होता है, जल्दी से गर्म होता है एवं जल्दी से ठंडा होता है, एवं जल्दी से क्या होता है? जल्दी से ठंडा होता है, जल्दी से गर्म होता है, जल्दी से क्या होता है? ठंडा होता है, ठीक है ना। यही कारण है कि गर्मियों में स्थल अधिक गर्म और ठंडियों में अधिक ठंडा होता है। तो जहां पर गर्मियों में अधिक गर्मी पड़े, ठंडी में ठंडी अधिक पड़े, उसी को हम बोलते हैं यहाँ के तापमान में बहुत ज्यादा अंतर पाया जाता है। और तापमान में पाए जाने वाले अंतर को हम तापांतर कहते हैं। क्या कहते हैं? तापांतर। धरातलीय क्षेत्रों का तापांतर अधिक होता है, जबकि समुद्री क्षेत्रों का या जलीय क्षेत्रों का तापमांतर कम होता है। अगर मैंने कहा स्थल जल्दी से गर्म होता है, जल्दी से ठंडा होता है, तो जल क्या हो जाएगा? जल देर से गर्म होगा और देर से ही ठंडा होता है। चूंकि उत्तरी गोलार्ध में, कहां पर? उत्तरी गोलार्ध में स्थल खंडों की अधिकता है। उत्तरी गोलार्ध में क्या है? उत्तरी गोलार्ध में स्थल खंडों की अधिकता है। स्थल खंडों की क्या है इसमें? तो इसमें स्थल खंडों की अधिकता है और स्थल खंडों की अधिकता होने के कारण ही उत्तरी गोलार्ध गर्मियों में क्या रहता है? गर्मियों में अधिक गर्म होता है। समझ रहे हैं बात? गर्मियों में अधिक गर्म होता है और सर्दियों में क्या होता है? सर्दियों में अधिक ठंडा होता है, ठीक है ना। अगर हम बनाए, ये हमारी पृथ्वी है, ये विषुवत रेखा है, तो उत्तरी गोलार्ध में स्थल खंडों की अधिकता अधिक है। उत्तरी अमेरिका है, थोड़ा सा दक्षिण अमेरिका है, पूरा का पूरा यूरोप है, एशिया है, थोड़ा सा भाग अफ्रीका का है, और नीचे बात करें तो ऑस्ट्रेलिया है, थोड़ा अफ, थोड़ा सा भाग अफ्रीका का है, और कौन सा है? और यहाँ पर क्या है हमारा? दक्षिण अमेरिका है। तो उत्तरी गोलार्ध में स्थल खंडों की अधिकता होने के कारण ही अधिक मात्रा में स्थल क्या करते हैं? ऊष्मा को अवशोषित कर लेते हैं, और जब ऊष्मा को अवशोषित कर लेते हैं तो धरातल का टेम्परेचर बढ़ जाता है, इसके विपरीत स्थल का टेम्परेचर कम हो जाता है, ठीक है ना।
अगर मान लीजिएगा आपसे पूछा जाए कि उत्तरी गोलार्ध के अधिक होने का कारण क्या है, उत्तरी गोलार्ध में अधिक गर्मी पड़ने का कारण क्या है, उत्तरी गोलार्ध में अधिक सर्दी पड़ने का कारण क्या है, तो आप बताएँगे स्थलखंडों की अधिकता। क्या बताएँगे? स्थलखंडों की अधिकता। और अगर बात ये की जाए कि जल जल्दी से गर्म क्यों नहीं होता है, तो जल के पास एक विशिष्ट ऊष्मा होती है, जल पारदर्शी होता है, तो जैसे ही सूर्य की किरणें जल पर पड़ती हैं, जैसे ही सूर्य का प्रकाश जल पर पड़ता है तो जल क्या करता है, उस ऊष्मा से पहले गर्म होता है, और जब जल गर्म हो जाता है तो उससे बाष्पीकरण की प्रक्रिया हो जाती है, और जैसे ही जल से बाष्पीकरण की प्रक्रिया हो जाती है उसमें शीतलन की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है, और धीरे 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 वो क्या होने लगता है, ठंडा होने लगता है। और ठंडा होगा, फिर से सूर्य का प्रकाश से धीरे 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 गर्म होगा, फिर से बाष्पीकरण की प्रक्रिया होगी, फिर से वो धीरे धीरे ठंडा होने लगता है, ठीक ना। तो जल के पास पारदर्शिता, जल के पास गुप्त ऊष्मा होती है, पारदर्शिता होती है, जिस कारण से जल का तापमान अपेक्षाकृत कम रहता है और स्थल खंडों का तापमान अपेक्षाकृत अधिक होता है, ठीक ना। आइएगा अगले पॉइंट पर चलते हैं। अगला पॉइंट कह रहा है दिन की लंबाई। दिन की लंबाई, अगर हम दिन की लंबाई की बात करते हैं तो ये हमारी मान लीजिएगा इस प्रकार से हमारी पृथ्वी है और इस प्रकार से सूर्य है, ठीक ना। ये हमारी मान लीजिएगा ऐसे हमारी पृथ्वी है, ये सूर्य है। तो अगर सूर्य का प्रकाश ऐसे पड़ रहा है मॉर्निंग में, तो सूर्य का प्रकाश जब मॉर्निंग में पड़ेगा तो दिन की लंबाई कम होगी, या सर्दियों में जब सूर्य का प्रकाश पड़ेगा तो दिन की लंबाई कम होगी। जैसे जैसे ए सूर्य, हालाँकि सूर्य परिक्रमा नहीं लगाता, परिक्रमा पृथ्वी लगाती है, लेकिन मैं अभी सूर्य के संदर्भ में बता रहा हूं। जैसे ही सूर्य की किरणें, किरणों की बात है, जैसे ही सूर्य की किरणें लंबवत 12 बजे, जैसे ही सूर्य की किरणें लंबवत 12 बजे पृथ्वी पर पड़ेंगी, सबसे अधिक गर्मी हो जाएगी। या हम यूं कह सकते हैं कि हम अगर अपने देश की बात करें भारत, तो भारत लगभग 12 बजे के समय, दोपहर के 12 बजे के समय पृथ्वी के या सूर्य के बिल्कुल सीधे होता है, और यहाँ पर इसकी जो किरणें हैं वो सीधे लंबवत पड़ती हैं, और सीधे लंबवत पड़ने के कारण ही यहाँ पर दिन की लंबाई क्या हो जाती है, अधिक हो जाती है। दूसरी बात, इसी को अगर ऐसे समय में नहीं आ रहा है तो आइएगा हम दूसरे शब्दों में आपको समझा सकते हैं। दूसरे शब्दों में हम ऐसे समझा सकते हैं, हमारी पृथ्वी है और यहाँ पर हमारा सूर्य है। यहाँ पर मान लीजिएगा हमने पृथ्वी बड़ी बनाई है, सूर्य छोटा समझाने के लिए, ठीक ना। ये हमारे सूर्य है और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जीरो डिग्री है और यहाँ पर एक रेखा है जिसका नाम है कर्क रेखा, और यहाँ पर एक रेखा होती है जिसका नाम होता है मकर रेखा। आप जानते हैं सूर्य की किरणें एक बार ऊपर जाती हैं और एक बार नीचे जाती हैं। कहां तक ऊपर जाती हैं? जितना पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है। और पृथ्वी अपने अक्ष पर कितना झुकी हुई है? तो पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है।
और अगर हम बात करें कर्क रेखा की, तो कर्क रेखा का मान कितना होता है? कर्क रेखा का मान साढ़े तेईस डिग्री एन होता है। और मकर रेखा की बात करें तो मकर रेखा का मान कितना होता है? साढ़े तीन डिग्री एस होता है। यानी एक बार सूर्य की किरणें उत्तर में जाती हैं कर्क रेखा पर और एक बार सूर्य की किरणें दक्षिण में जाती हैं मकर रेखा पर। जब सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर जाती हैं तो इसको हम उत्तरायण कहते हैं। जब सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर जाती हैं तो उत्तरायण कहते हैं। और उत्तरायण कब होता है? इक्कीस जून को होता है। कब होता है? इक्कीस जून। और जब सूर्य की किरणें मकर रेखा पर जाती हैं तो इसको दक्षिणायन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो इसको दक्षिणायन कहते हैं। और दक्षिणायन कब होता है? तो दक्षिणायन होता है बाईस दिसंबर को। दक्षिणायन कब होता है? बाईस दिसंबर को। अब बताइएगा, यहाँ पर दक्षिणायन का मतलब है कि सूर्य की किरणें दक्षिण में है। अगर सूर्य की किरणें दक्षिण में होंगी, अगर सूर्य की किरणें दक्षिण में होंगी तो सीधी सी बात है कि सूर्य की किरणें अगर दक्षिण में तो दक्षिण में गर्मी होगी। दक्षिण में अगर सूर्य की किरणें तो दक्षिण में गर्मी होगी। और इसके विपरीत बाईस दिसंबर को जब सूर्य की किरणें उत्तर में नहीं है तो उत्तर में ठंडी होगी। उत्तर में क्या होगी? उत्तर में ठंडी होगी। आइएगा इसको हम एक और बेहतरीन तरीके से समझाते हैं। मान लीजिएगा हम बात सबसे पहले करते हैं इक्कीस जून। इक्कीस जून को क्या होता है? तो इक्कीस जून को उत्तरायण होता है, यानी सूर्य की किरणें उत्तरी गोलार्ध में पड़ती हैं। अपने याद इतना रखना है कि एक सिक्के के दो पहलू हैं, एक नॉर्थ है तो एक साउथ है, एक उत्तर गोलार्ध है तो दूसरा दक्षिणी गोलार्ध है। उत्तरी गोलार्ध का कोई एक देश बताइएगा। चलिए उत्तरी गोलार्ध का एक देश लिख दिया मैंने भारत। दक्षिणी गोलार्ध का कोई एक देश बताइएगा। चलिए दक्षिणी गोलार्ध का मैंने एक देश लिख दिया आपके सामने ऑस्ट्रेलिया। तो उत्तरी गोलार्ध का भारत और दक्षिणी गोलार्ध का ऑस्ट्रेलिया। हम बात करें इक्कीस जून को सूर्य की सीधी किरण उत्तर में पड़ रही तो उत्तर में गर्मी, अगर उत्तर में गर्मी तो इसके विपरीत दक्षिण में क्या, तो इसके विपरीत दक्षिण में क्या हो जाएगी? तो इसके विपरीत दक्षिण में सर्दी हो जाएगी, ठीक ना। एक सिक्के के दो पहलू हैं, अगर एक डे है तो दूसरा नाइट है, अगर एक डे है तो दूसरा नाइट है। डे और नाइट की जो अवधि होती है वो कितने घंटे की होती है? डे और नाइट की अवधि जो होती है वो 24 घंटे की होती है, अर्थात 12 घंटे का दिन होता है और 12 घंटे की रात होती है। अर्थात 12 घंटे का दिन होता है और 12 घंटे की क्या होती है? 12 घंटे की रात होती है। अगर मैं कहूं कि दिन 12 घंटे 30 मिनट का हो गया तो आप अपने आप कहेंगे सर रात जो है वो 11 घंटे 30 मिनट की है। तो रात कितनी है? 11 घंटे 30 मिनट, क्योंकि दिन और रात का योग कितना होना चाहिए? 24 होना चाहिए। तो बताएँ गर्मियों के क्या बड़े होते हैं? तो गर्मियों के दिन लंबे होते हैं। अगर दिन लंबा हो गया यानी दिन बड़ा हो गया तो रात अपने आप छोटी हो जाएगी। तो अगर गर्मियों का दिन बड़ा है तो रात अपने आप छोटी हो जाएगी, ठीक ना। सर्दियों के क्या बड़ी होती हैं? सर्दियों की अगर रातें बड़ी हैं तो दिन अपने आप छोटा हो जाएगा। हमने कहा दिन की लंबाई, यहाँ पर क्या लिखा है? दिन की लंबाई, दिन की लंबाई वहीं पर अधिक होगी जहाँ का टेम्परेचर अधिक होगा। तो उत्तरी गोलार्ध में कब दिन की लंबाई अधिक होगी? 21 जून को। कब लंबी होगी? तो 21 जून को होगी। और वहीं अगर हम बात करें, चलिए, और अगर वहीं हम बात करें इसके विपरीत 22 दिसंबर की, इसके विपरीत अगर हम बात करते हैं 22 दिसंबर की, तो 22 दिसंबर को सूर्य की किरणें दक्षिणी गोलार्ध में होती हैं और दक्षिणी गोलार्ध में जब इस सूर्य की किरणें होती हैं तो इसे क्या कहा जाता है? इसे दक्षिणायन कहा जाता है। एक सिक्के के दो पहलू, एक नॉर्थ है तो दूसरा साउथ है। उत्तर में कौन सा देश है? तो भारत है। और दक्षिण की बात करें तो दक्षिण में कौन सा है? तो दक्षिण में ऑस्ट्रेलिया। उत्तर में भारत है तो दक्षिण में कौन सा? ऑस्ट्रेलिया। दक्षिण में कौन सा? ऑस्ट्रेलिया। सूर्य की किरणें दक्षिण में पड़ रही हैं तो दक्षिण में अगर सूर्य की किरणें पड़ रही हैं तो यहाँ पर गर्मी होगी। दक्षिण में अगर सूर्य की किरणें पड़ रही हैं तो यहाँ पर गर्मी होगी। इसके विपरीत उत्तर में क्या होगी, यानी भारत में क्या होगी, तो भारत में इसके विपरीत सर्दी हो जाएगी। आप देख लीजिएगा 22 दिसंबर को हमारे यहाँ क्या होती है? सर्दी होती है। और 21 जून को हमारे यहाँ क्या होती है? गर्मी होती है। एक सिक्के के दो पहलू हैं, अगर एक डे है तो दूसरा नाइट है, एक डे है तो दूसरा नाइट है, ठीक ना। एक डे है तो दूसरा नाइट है, दूसरा डे है तो दूसरा नाइट है। दिन कब का छोटा होता है? सर्दियों का दिन छोटा तो रातें बड़ी, गर्मियों के दिन बड़े तो रातें छोटी। देख लीजिएगा। इसी प्रकार आपको पढ़ना होता है। अब वो सीधा सीधा पूछ लेगा कि दिन की लंबाई कब अधिक होती है? गर्मियों में उत्तरी गोलार्ध में दिन की लंबाई कब अधिक होगी? 21 जून को। और दक्षिणी गोलार्ध में कब होगी? 22 दिसंबर को, ठीक ना। तो जब सूर्य की किरणें जिस गोलार्ध में पड़ती हैं उसी के आधार पर हम बोलते हैं उत्तरायण और दक्षिणायन। और जब विषुवत रेखा पड़ती है तो उसी को नाम दिया जाता है इक्विनॉक्स, इंग्लिश में और हिंदी में बोला जाता है विषुव। क्या बोला जाता है? विषुव बोला जाता है। इसको समर सॉलिस्टिक और उसको विंटर सॉलिस्टिक, ठीक ना, शीतायनांत और ग्रीष्मायनांत, ठीक ना। चलिएगा, हमारा एक पॉइंट और बचा है, इसको भी क्लियर कर लेते हैं। ये है सूर्य से पृथ्वी की दूरी। देखिएगा वर्ष में दो कंडीशन ऐसी बनती हैं जब पृथ्वी सूर्य के सर्वाधिक पास होती है एक बार, और एक बार ऐसी कंडीशन बनती है कि सूर्य पृथ्वी से सर्वाधिक या पृथ्वी सूर्य से सर्वाधिक दूरी पर होती है, ठीक ना। आइएगा कैसे, देखिए मान लीजिएगा ये सूर्य है, पृथ्वी जो सूर्य की परिक्रमा है वो दीर्घवृत्ताकार मार्ग में करती है। पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा दीर्घवृत्ताकार मार्ग में करती है, और जब पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा दीर्घवृत्ताकार मार्ग में करती है तो एक बार पृथ्वी सूर्य के सर्वाधिक पास में आती है और एक बार पृथ्वी सूर्य से सर्वाधिक दूर जाती है। पृथ्वी का दीर्घवृत्ताकार मार्ग में परिक्रमा करने के कारण ही पृथ्वी का सूर्य का या पृथ्वी के द्वारा सूर्य का दीर्घवृत्ताकार मार्ग में परिक्रमा करने के कारण ही पृथ्वी एक बार सूर्य के समीप आती है और एक बार पृथ्वी सूर्य से दूर चली जाती है। पृथ्वी सूर्य के समीप जो है वो 3 जनवरी को आती है। तो अगर पृथ्वी, ये बताइएगा, अगर पृथ्वी सूर्य के समीप 3 जनवरी को आएगी, अगर पृथ्वी सूर्य के समीप 3 जनवरी को आएगी तो 3 जनवरी को जब पृथ्वी सूर्य के, अब पहली बात तो इसको एक नाम दिया जाता है, इसको नाम दिया जाता है उपसौर। अगर आपसे पूछे उपसौर क्या है, पृथ्वी की सूर्य से, पृथ्वी की सूर्य से समीपता, यानी पृथ्वी सूर्य के सब सर्वाधिक समीप है, समीपता। और इसको नाम दिया जाता है एक अपसौर, क्या नाम दिया जाता है इसको? एक नाम दिया जाता है अपसौर। और अपसौर जो है वो कब होता है? तो अपसौर जो है वो 4 जुलाई को होता है। और अपसौर में होता क्या है? पृथ्वी की सूर्य से अधिकता, पृथ्वी क्या है? पृथ्वी सूर्य से सर्वाधिक दूर है, अधिकता, ठीक ना। अभी बताइएगा, अगर उपसौर में पृथ्वी, पृथ्वी सूर्य के समीप है तो अधिक मात्रा में ऊष्मा प्राप्त होगी, और उपसौर यानी 4 जुलाई को जब पृथ्वी सूर्य से बहुत ज्यादा दूर है तो ऊष्मा की प्राप्ति कम होगी। अब आप सोच रहे होंगे कि सर 3 जनवरी को जब पृथ्वी सूर्य के सर्वाधिक समीप है तो फिर ठंडी क्यों रहती है? गर्मी होनी चाहिए भाई, ठंडी क्यों रहती है? क्योंकि सूर्य की किरणें 3 जनवरी को, 3 जनवरी तक यानी 22 दिसंबर से लेकर 22 दिसंबर से लेकर और 22 मार्च तक सूर्य की किरणें दक्षिणी गोलार्ध में पड़ती हैं, और 22 मार्च से लेकर या 22 मार्च के बाद जो सूर्य की किरणें हैं वो उत्तरी गोलार्ध में आ जाती हैं। इसलिए अभी तक जो जनवरी का समय है, इस समय सूर्य की किरणें दक्षिण में पड़ती हैं, दक्षिणी गोलार्ध में, और हम कहाँ रहते हैं? हम उत्तरी गोलार्ध में रहते हैं, इसलिए इसका अनुभव हमें नहीं हो पाता, इसका अनुभव हमें नहीं हो पाता है। तो सूर्यताप यानी इंसुलेशन को प्रभावित करने वाले ये महत्वपूर्ण कारक हैं। हमने एक एक से आपको सबको डिफाइन कर दिया। अब इन्हीं से संबंधित वो प्रश्न बनाता है, इन्हीं से संबंधित कैसे कैसे प्रश्न बनाता है, साथ साथ में हमने आपसे ये भी चर्चा कर दी। तो ये हमारा, अगर आप हमारे यहाँ एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको जैसे कि alok sir ने कल बताया था, हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पर जा सकते हैं और वेबसाइट पर जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर मैंने नंबर लिखे हैं, अगर आप किसी अन्य बैच में ज्वाइन होना चाहते हैं, Super TET Batch है या अन्य कोई बैच है, BEO, BEO तो अब हो गया, BEO में नहीं एडमिशन होगा, तो उसके लिए आप वेबसाइट पर जाइएगा, target with alok dot in, आप इस पर जाइएगा गूगल पर सर्च करके, वहां पर आपको सारे अन्य टीचरों के भी अगर आप डेमो क्लासेज देखना चाहते हैं तो डेमो क्लासेज हैं। और साथ ही साथ अगर आप यूपीपीसीएस केवल प्री में एडमिशन लेना चाहते हैं तो 9170509670 इस नंबर पर आपको WhatsApp के माध्यम से UPPCS Pre Entry लिखकर भेजना है। और यदि आप UPPCS Pre Cum Mains Batch में एडमिशन लेना चाहते हैं तो 9918000454 इस नंबर पर आपको मैसेज करना होगा, आपको एडमिशन की पूरी की पूरी प्रक्रिया बता दी जाएगी दोस्त, ठीक है। Thank you.